आपका तावून कहां लग रहा है? जो डोनेशन आप आई प्लस टीवी को दे रहे हैं, उसका इस्तेमाल कैसे होता है? और उम्मत को इसका फाइदा कैसे मिल रहा है? और एक इसलामिक टीवी चैनल कैसे चलता है? आईए देखते हैं, Behind the Scenes. जो वीडियो हम आई प्लस टीवी पर देखते हैं, वो कैसे बनती है? Complete Process Planning to Broadcast आई प्लस टीवी ओफिस साकिना का मुंबई में मौझूद है. इसमें 35 लोगों की टीम काम करती है. अलहमदुलिला, अक्सर लोग एक से ज्यादा जिम्मेदारियों को अन्जाम देते हैं. आफिस में कई सारे डिपार्टमेंट्स हैं, प्रडक्शन, शूटिंग, एडिटिंग, ग्रैफिक्स, प्रोमो, ब्राडकास्ट, पॉब्लिसिटी, इसलामिक हेल्पलाइन, अकाउंट्स और गेस्ट रूम भी है. प्लैनिंग की स्टार्टिंग होती है, कॉन्फरेंस रूम से, ये चेर्मैन, जैद पटेल का कैबिन भी है. यहां प्रोग्रैमिंग की मीटिंग्स होती है, इसमें आइपलस टीवी के तमाम जिम्मदारान के मशवरे से, आने वाले वक्त के लिए प्रोग्रैम्स, डिसाइड और डिजाइन किये जाते हैं, अब शुरुआत होती है, एक बड़े जदो जहद की, छोटी टीम और सेलेक्ट किया जाता है, और फिर शूटिंग के लिए उनकी डेट फिक्स होती है, फिर काम स्टार्ट होता है, सेट डिजाइनिंग का और कारपेंटरिंग वक का, सेट को हकी की शकल देने का, और फिर पेंटिंग, शूटिंग की डेट से एक दिन पहले ही सेट रेडी हो जा नेक्स टेप है लाइटिंग का उस्मान खान आई प्लस टीवी के डी ओपी और कैमरा मैन है और ये है इनकी टीम जो लाइट, कैमरा, साउंड के साथ साथ आफिस के कई और चीजें भी संभालती है अंडर दे सुपर विजन आफ प्रडेक्शन मैनेजर खालिद खान इस वक्त आप मौजूद हैं स्टूडियो वन में यहाँ पर ओडियन्स प्रग्राम का भी इंतजाम है इसके साथ साथ एक और स्टूडियो है स्टूडियो टू जिसमें शॉर्ट क्लिप्स शूट की जाती है अलहम्दुलिल्ला शेख रजाउल्ला अब्दुलकरीम मदनी साहब स्ट अलहम्दुल्ला शेख रजाएं स्टूड की लिए हम लोग रेडियो है बस दो मिनट में यूँ गया और आया जजाकूल्ला खर एक एहम बात अलहम्दुल्ला हिंदुस्तान के तक्रीबं सो से ज्यादा उल्माओं ने प्राण और हदीस की रोश्नी में आई प्लस टीवी पर सैकनो प्रोग्राम्स रिकॉर्ड किये हैं सेफ स्टोरिज रूम में पहुचाई जाती है यहाँ पर वीडियो को तीन जगह पर सेव किया जाता है हार्डिस नैस फिर एल्टियो में इस डिपार्टमेंट में तीन शिफ्ट में काम होता है इस वक्त पर मौजूद हैं शाहिद और नसीम अलहम्दुलिल्ला ये लोग भ पूरा खयाल रखती है साथ ही कौन सी फुटेज कौन से एडिटर को एडिट के लिए देनी है ये सब काम भी ये टीम ही करती है अब यहाँ से वीडियो सेव करने के बाद एडिटर को सेंड की जाती है ये है आई प्लस टीवी का एडिटिंग और ग्रैफिक डिपार्टमें जिसके होडी है इमरान शेख और ये है इनकी टीम शुरुवात होती है एडिटिंग की जिसका प्रोसेस काफी लंबा है लाइनप, शॉर्ट सौर्टिंग, फंबल एडिट, आडियो क्लीनिंग, कलर करेक्शन, ग्रैफिक इंसर्ट ये सब काम करने के बाद एडिटर इसलाम इसलामिक चेक के लिए वीडियो को फावड करते हैं ये हैं शेख हाशिम जिनके अंडर में शेख अबदृल बारी और शेख शाह फहद हैं, ये तीनों हर वीडियो में बया की गई आयतों और हदीसों का रिफरेंस देते हैं, और साथ ही साथ हदीसों के सही होने को चेक भी करते हैं ये सब काम करने के बाद एडिटर वीडियो को फावर्ड करते हैं quality चेक के लिए ये हैं सुजाओदीन मीर जो वीडियो के हर शॉट का proper quality चेक करते हैं quality चेक के बाद ये वीडियो दुबारा एडिटर के पास पहुचती है जो जरूरत के मुताबिक उसमें करेक्शन करते हैं। अब वीडियो आती है डायरिक्टर की टेबल पर जहां फाइनल चेक होता है। लास्ट में एडिटर दुबारा इस वीडियो को सेव रूम में सेंड करते हैं। यहां पर फिर से इस फाइनल फुटेज को तीन जगे सेव किया जाता है हार्डिस्क, नैस और ल्टियो में। अब एक वीडियो तैशुदा वक्त पर सेटेलाइट और सोशल मीडिया के जरिये पूरी दुनिया में हक की दावत को आम करने के लिए नशर की जाती है। अब आपको तसली हो गई होगी कि आप जो तावून दे रहे हैं आई प्लस टीवी को उसका इस्तेमाल कारे खैर में हो रहा है। यह आपके लिए सदका जारिया है। यह वीडियो चलती रहेंगी और आपको उसका अज्जर मिलता रहेगा। इन्शालला इसलिए ज्यादा से ज्यादा आई प्लस टीवी को तावून करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जजाक अल्लाहु खैर। सपोर्ट आई प्लस टीवी आप अपनी जकात और डोनेशन की रक्म इस साल भी आई प्लस टीवी को जरूर दें और इस नेक काम में हमारा साथ देने का अज्र पाएं जकात और डोनेशन देने के लिए 9588888826 पर कॉल करें या ओनलाइन ट्रांसफर करें आई